1947 में जब पाकिस्तान बना तो उस वक्त हमारी पॉपुलेशन थी 38 मिलियन और पर कैपिटा जो पानी आता था वो तक्रीबन 5,260 क्यूबिक मीटर था आज हमारा पॉपुलेशन 208 मिलियन हो गए और अगर उस हिसाब से उसी पानी को देखा जाए तो आप तक्रीबन 1000 क्यूबिक मीटर पर कैपिटा आपका पानी है 1000 क्यूबिक मीटर पर जो मुल्क पहुँच जाए उसको वाटर स्केर्स मुल्क कहा जाता है लेकिन खुश किसमती ये है हमारी कि पानी के बारे में हमारा बल्ब रोशन हो गया आप किसी कमरे में जाते हैं स्विच करते हैं तो एकदम कमरा रोशन हो जाता है तो खुश किसमती हमारी ये है कि पानी के बारे में एकदम लोगों को चाहे वो हकूमते हो सुबाई या फेडरल लेवल पे चाहे वो एक्सपर्ट्स हो चाहे वो सिविल सुसाइटी हो चाहे वो सुप्रीम कोट हो चाहे वो पब्लिक हो बच्चा बच्चा अब उसको एसास हो गया है कि ये एक ऐसी देमत है जिसको हमने हर सुरत में बचाना ही बचाना है फिर क्या वजाती कि हम इस वक्त वाटर स्केर्स मुल्क के तौर पे खड़े हों ये दो महीने में एज वाटर मिनिस्टर अपनी सेक्टरी साब और उनकी जितने अमला था उनके साथ मिलके और पाकिस्तान के दीगर एक्सपर्स के साथ मिलके हमने वारो फिकर किया है कि इसकी क्या वजाए कि ये इस हाल तक हम पहुँचे हैं और इसका क्या solution है, क्या हल है तो पहले मैं थोड़ा सा जिकर करूंगा कि हमारा मसायल क्या आते हैं और फिर उसकी हल की तरफ जो दस तजावीज हैं उसकी तरफ मैं आऊंगा सो सबसे पहले आपको मसायल क्या थे हमारे अर्फ क्या हैं उनकी तरफ थोड़ा सा वारो फिकर करते हैं पाकिस्तान एक लोर रिपेरियन है लोर रिपेरियन का मतलब ये है कि हमारा जो पानी आता है वो उपर वाले मुलकों से हो के आता है, उनका सोर्स भी उपर वाला मुलक है और हम तक पहुंचता है बाद में, हम लोर रिपेरियन है तो जब हमारी ये पॉजिशन देखते हुए 1960 में हमने हिंदुस्तान के साथ एक इंडिस वाटर ट्रीटी की एक मौइदा किया उसका नाम है इंडिस वाटर ट्रीटी और ये जो मौइदा है इंडिस वाटर ट्रीटी उसके तहट जो हमारे तीन मश्रकी जो दरियात है सतलच, रिवर, बियास, जावी ये हमने हिंडुस्तान को दे दिये कि आप इनके उपर बेशक डैम्स बनाएं आप इनका पानी किनाल्स के जरीए अपने मुख्तलिस इलाकों में ले जाए हमारा इस पे कोई हक ने लेकिन उसके साथ दूसी तरफ मौइदे में ये कहा गया कि जो हमारे वेस्टन रिवर्स हैं चिनाब, जेलम, इंडस इसके उपर, इसके पानी के उपर पाकिस्तान का हक होगा इंडिया ने अपने डैम्स बना लिये अपने किनाल्स भी बना लिये लेकिन पाकिस्तान ने भी यही करना था जो 138 म.A.F. पानी आ रहा था 188, हमने भी उस पे डैम बनाने थे साथ आठ डैम्स का प्लैन था जिसमें काला बाग डैम्स भी शामिल था और उसके साथ साथ 300-400 से ज्यादा रिजरवाइल्स और रन ओफ दे रिवर प्रोजेक्ट्स रिजरवाइल्स और रन ओफ दे रिवर प्रोजेक्ट्स भी थे लेकिन बदकिस्मती से हमने जब से वो इंडिस वाटर टीटी की है हमने दो डैम्स बनाए मंगला और तरबेला अब आप ये देखें कि मंगला और तरबेला में जो टोटल स्टोरिज कपैस्टी थी वो 15 मेफ थी 15 मेफ और शिल्टिंग की वज़ा से इस वक्ट वो कपैस्टी तक्रीबन 13 मेफ 13.1 मेफ रह गई विया और आगे जाके शिल्टिंग की वज़ा से वो और कम होती जाएगी जब के 138 मेफ पानी जो है उसमें से सिर्फ 13 आप स्टोर कर रहे हैं बाकी सारा का सारा पानी जो है वो जो एगरिकल्चर में इस्तमाल हो जाता है वो तो हो जाता है बाकी सारा उसके लावा समूदर में जाया हो जाता है तो ये सूरते हाल थी हमारी इस वक्ट और हमने कालाबाव डैम जो मेरे मताबक बहुत जरूरी था और बनना चाहिए था उसमें कंसेंसिस ही नहीं हो सका मिस अंडरस्टेंडिंग्स हो गई सूबों में और हो सकता है कि इसमें कोई गैर मुल्की अनासिर का भी हाथ हो कि मिस अंडरस्टेंडिंग्स बढ़ती ही गई इतनी ज़्यादा बढ़ती गई कि कालाबाव डैम हम शुरू भी नहीं कर सके आज तक लेकिन जो चीज मुझे नहीं समझ आती जो चीज मुझे नहीं समझ आती वो ये है कि जहां पाला बार डैम पे कंसेंसिस नहीं हो सका और वो हम नहीं बना सके वहां जो बाकी डैम थे जो हमें बनाने चाहिए थे जहां बाकी reservoirs थे जहां बाकी run of the river projects थे वो क्यों नहीं बने एक कहा जाता है इसकी बज़ा ये थी कि dams को कहते हैं कि ये low hanging fruit नहीं है यनि कि ये ऐसी चीज नहीं है जो आपको एक दम हासिल हो जाए उसके result नजर आना शूरू हो जाए ये 25-30 साल बाद इसके आपको नताइज नजर आते हैं इसलिए शायद किसी ने इस पे गोर नहीं किया तो eventually ये हुआ कि काला बाग डैम भी नहीं बना और बाकी डैम भी ना बने दूसरी जो बहुत एहम चीज है कि जहां हम पानी की बात करते हैं आपको ये भी साल होना चाहिए कि क्लाइमेट चेंज भी हो रहा है और क्लाइमेट चेंज की वज़ा से हमारे ये जो 138 म.A.F. पानी आता है हो सकता है इसमें भी कमी पेशी हो और साथ आपके क्रॉप पैटरन्स जो हैं जो ट्रॉप्स हैं उसके भी सीजन्स चेंज हो जाएंगे उसका इंपैक्ट करने के लिए भी आपको ये डैम्स बहुत जरूरी थे आप पूछेंगे मेरे से कि ये डैम्स जो है एक तो पानी बचाने के लिए इसके और क्या फाइदे है जो समझने वाली बात है वो ये है कि ये जो 138 म.A.F. की मैं बात कर रहा हूं जो हर साल आता है ये साल के सारा वक्त नहीं आता ये पानी एवरिज पानी है साल का क्योंकि अCili असल पानी आपका सिर्फ चंद महीने के लिए आता है बाकी महीने जब सर्दियां आती है बहुत कम हो जाता है इसलिए इसको स्टोरेज की दुरूर्ट है ताके आप सारा साल वो पानी इस्तमाल करते रहे वरना जब ज़्यादा पानी आता है तो वो जाया हो जाएगा कम आता है तो आपके पास होगा नी इसके माल करने के लिए तीसरी अफकॉस इसकी जो मेजर डैम्स की वज़ा है बनाने की वो है बिजली क्योंकि ये सबसे सस्ता बिजली बनाने का तरीका है और नॉर्मली 40 फीसद 30 से 40 फीसद आपकी जो बिजली है वो हाइड्रो प्रॉजेक्ट से बनती है हमारी में अखले सेक्टी साथ सही बताएंगे हमारी सिर्फ 27 परसेंट है तो ये डैम्स जो नहीं बने ये एक बहुत बड़ा चैलेंज है आने वाली हकूमत को लेकिन जैम्स के बनने के साथ साथ जहां आप पानी को बचाने की और उसको जमा करने की बात करते हैं वहां उतना ही जरूरी है और ये मैं एंफसाइज कर रहा हूं अंडरलाइन कर रहा हूं उतना ही जरूरी है कि आप जो पानी को पहुंचाने के तरीके हैं उनको भी उनके इस्तमाल के तरीकों को भी इंप्रूव करें मसलन आपका नवे से पचानवे फीस्द पानी जो है वो एग्रिकल्चर के लिए इस्तमाल होता है नवे से पचानवे फीस्द और वो जो पानी आपका 90 से 95 पीस इस्तमाल और अग्रिकल्चर में उसको पहुंचाने का तरीका है किनाल्ज के जरिए हमाने किनाल्ज में जो हम पानी पहुंचाते हैं वो 60 से 70 पीसद जाया हो जाता है क्योंकि उसकी लाइनिंग नहीं हुई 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 अगर आप लाइनिंग करने किनाल्ज की तो आप हर साल 6.5 म.A.F. का पानी बचा सकते हैं 6.5 मF का पानी यानि 2 साल में आप तर्बेला और मंगला जितना जाए आप डैम का जो पानी आपने बचाया 13.1 इशारिया वो आप पूरा कर सकते हैं लाइनिंग की तरफ भी पूरी तरह तवज्जो नहीं दी गई हालाग यह डैम से सस्ता काम फिर जिसका मैंने कहा कि आपकी एग्रिकल्चर 90-95% 90-95% पानी जो एग्रिकल्चर पर इस्तमाल होता है वो एग्रिकल्चर टेक्नीक्स आपकी जो है जो आप इस तरह आप एग्रिकल्चर करते हैं वो 200 साल पुरानी टेक्नीक्स है यनि के हमारी टेक्नीक ये है कि हम पानी को फसलों में डाल देते है और आदा पानी हवा में चला जाता है आदा पानी जमीन के अंदर चला जाता है और जो क्रॉप है जो आपका फसल है उसको थोड़ा सा मिलता है जबके बाकी दुनिया क्या कह रही है, ड्रॉप फूर अक्रॉप, यepherने से आप च्रॉप बनाएं हमने उसकी तरह भी गोर नहीं किया जबके दूसरे मुमालिक में देखें तो उन्होंने रेगिस्तानों में drop for a crop drop for a crop टेक्नीक के जरीए उन्होंने रेगिस्तानों में फसले उगा ली हमने ये भी नहीं किया फिर आप एक और गोर करें बहुत बड़ी बात है आपके जो शहर है और जो गाउं है जहां पानी इस्तमाल होता है मैं आखाल है हम वो थोड़े से मुल्कों में से हैं जो पीने वाला पानी स्यूरिज के तोर पे इस्तमाल करें हमें चाहिए था कि सिस्टम बनाए कि स्यूरिज का पानी अलग और इने का पानी अलग इस्तमाल हो वाटर ट्रीटमेंट प्लांट्स बनाएं उस पे भी वोरों से तरने हुआ ये सारे मामलात हैं जो हमने नहीं किये जो मैंने आपको दिकर किया लेकिन अगर आप देखें तो जब हम आये तो हमने वाटर की जो हमारी डिपार्टमेंट है उसे पूछा कि भी आपका बज़िट कितना आएगा आपने इतने सारे काम इतने सालों से क्यों नहीं किये तो हमें पता चला और इससे पहले कि मैं आपको फिगर बताऊ जो दुनिया में डिपेलिप्मेंट बज़िट है वो बीश से तीस परसेंट अपना डिवेलिप्मेंट बज़िट पानी पे लगाते हैं हमारा जो development budget मैंने नहीं से पूछा यह उन्हें का जी तीन से साथ परसेंट तीन से साथ परसेंट तो इस budget से आप अपने पानी का मसला हल नहीं कर सकते आपको अपना budget पानी का तबदील करना पड़ेगा 20 से 30 फिसद फॉरन लिजाना पड़ेगा इसके साथ साथ इससे पहले के मैं तजावीज पे आऊँ यह सारा काम हमारा जो अपर रिपेरियन है यनि के हिंदुस्तान वो देख रहा है और उन्होंने इंडस Water Treaty की खलाब वर्जी करते हुए इंडस Water Treaty की खलाब वर्जी करते हुए उन्होंने क्रिशिन गंगा डैम बना लिया जो डिजाइन इंडिस वाटर टीटी में दिया गया था उसकी भी खलाब वर्दी की और अब वो इंतजार कर रहे हैं कि हम आगे जाके बाकी डैम्स भी बनाएं जिसमें एक रतले डैम्स भी बनाने का एरादा है अबता ये केस जो हम लेके जाना चाहते हैं पाकिस्तान इसके उपर मैंने बहुत गोरों फिकर किया बहुत स्टडी किये और ये बड़ा अच्छा हमारा केस है ये भी हमारा चैलिंज होगा केस केस को हम वर्ल्ड बैंक को ये मजबूर करें कि वो जो सालसी अदालत है इंडिस वाटर ट्रीटी के तहर वो बनाएं ताकि हम अपना ये केस्ती जीच सकें अब मैं आता हूँ दस तजावीज पे जो हमने तजावीज बनाई उसके लिए मैं कहना चाहता हूँ मैं शुक्रिया करना जाता हूँ क्योंकि जहां तक तो सेक्टरी साब हैं और बाकी जो वाटर डिपार्टमेंट में लोग हैं काम कर रहे हैं इसके अलावा हमने जो पाकिस्तान में जितने एक्सपर्ट्स थे पी-एच्डी जिनको बाहर के मुलक इस्तमाल कर रहे हैं जिनकी सर्विसेज और एक्सपर्टीज को बाहर के लोग इस्तमाल कर रहे हैं हमने उनको भी दावद दी और मैंने उनको कहा कि देखें मैं आपको हकूमत आपको कुछ दे नहीं सकती सिर्फ आपसे मांग सकती है वोलिंटेरिली आके लोगों ने ये तजावीज दी है और हमने उसको फिर सिंथिसाइज करके उसको कंपाइल करके दस मेजर रिफॉर्म पैकेजिस में डाला वो दस मेजर रिफॉर्म पैकेजिस क्या हैं नमबर वन आप काला बाव डं के एक ये ये चैलिंजिस हैं आने वाले वक्त के लिए और फिर इसको शुरू करें ये जरूरी है जिसा मैंने का हम जिनदगी की बास कर रहे हैं और जब हम जिनदगी की बास करें तो आपको हर चीज़ को देखना पड़ता दूसरा जो डैमर बाशा डैम है और जो मुहमंद डैम है बाशा डैम के टोटल जो आपकी रेज़र्वायर की कपैस्टी होगी वो 11.7 म.A.F होगी और जो मुहमंद डैम की है वो 0.75 म.A.F है इनकी तामीर फॉरण शुरू की जाए यह दूरूरी है और इसके जो फंड्स हैं इसको दो आइटम्स में डिवाइड करना पड़ेगा फंड्स आपको डैम के लिए खुद ही पाकिस्तान को खुद ही इसका अंतिजाम करना होगा और जो सेकंड फेज होगा इसका वो होगा बिजली बनाने का उसके लिए आप कमर्शिल लोन्स ले सकते हैं जो इन डैम्स बनाने के मसाइल हैं मसलिन कॉम्पंसेशन देना फुल पैकेज कम्प्लीट करना यहां कोई टेरिटोरियल डिस्प्यूट है कि उसका पावर स्टेशन किदर होना चाहिए किदर नहीं होना चाहिए यह सारे जो मसाइल हैं यह भी एक कमिटी के जरीए फॉरन उसी एक बनी हुई है जो इसको रिजॉल्व कर सकते हैं लेकिन एक पुलिटिकल विल चाहिए कि उसको आप रिजॉल्व करें नमबर तीन इसके साथ साथ ही जो दूसरे छोटे डैम्ज और रेजरबोयर्ज हैं जो चार सौ पांच सौ से ज्यादा हैं और उन पे इतना खर्चा नहीं होता उनको भी शुरू करें नमबर चार बजट वाटर का कम असकम बीस परसेंट के लिजा लिजाना चाहिए इसी साल से नमबर पांच जो किनाल्ज हैं उनकी लाइनिंग का भी जो काम है जो इतना महिंगा नहीं उस पे पराम पौरण शुरू कर दिया जैसा मैंने एक्स्टेन किया कि आप 6.5 मेफ बचा लेंगा एक साल का डैंस बनने में तो देर लगेगी ये लाइनिंग का वक्त ये जो काम है ये अभी हो सकता जो जदीद काशकारी का निजाम है उसमें तीन चीजे हैं एक तो जो तालीम देनी फार्मर्स को दूसरा एकुप्मेंट देना तीसरा पैसो के जरीए मदद करना ताके वो ये ट्राजेक्स लगा सकें ये काम भी साथ ही शुरू होना चाहिए जो वाटर मीटरिंग है यनि के आपके पास इस वक्त एक बटा तीन मिलियन ट्यूबिल्स काम कर रहे हैं वो सारी अन्रेगुलेटिड है जब मर्जी नकाल लो पानी जितन कानून के जरीए और जब तक आप कोई चीज मुफ्त इस्तमाल करते रहेंगे आप जाया करते रहेंगे ये भी जरूरी है कि उसके वालियूम बेस्ट या फसल के बेस्ट चार्जिस किये जाएं एक और बड़ा मसला है जिसकी तरफ हमने गोर किया वो ये है कि बड़ी क्यूजन है सूबों में कि कितना पानी कौन इस्तमाल कर रहा है और उसकी एक मिजर वज़ा ये है कि स्टेंडरडाइजड एकुप्मेंट नहीं है जो बता सके कि किस किस पॉइंट पे कितना कितना पानी है सो ये एकुप्मेंट इंस्टॉल करने का ये काम शुरू हो चुका हुआ है मुझे बताया गया है कि दो साल में कम्प्लीट हो सकता है ये काम भी कम्प्लीट करना है ताकि ये जो प्रॉब्लम रहता है कि कितना सूबे ने कितना पानी इस्तमाल किया वो भी एक बार खत्म करते हैं जदीद टिकनॉलोजी के इस्तमाल से फिर हमें कहा गया है जिसना मैंने कहा कि जो अर्बन सेंटर्स हैं हमारे वहां से शुरू करें और हर जगा ले जाएं ये जो पानी पीने का पानी और स्यूरिज का पानी अलग अलग है इसके लिए जो नई टिकनॉलोजीज हैं कानून साधी की भी जुरूरत है वाटर ट्रीटमेंट प्लांट्स की भी जुरूरत है और जो सिस्टम्स हैं लगाने के लिए कि घरों में दो दो सिस्टम्स जाएं पानी के एक पीने वाला एक वाटर ट्रीटेट स्यूरिज वाला उसके लिए भी काम होना चाहिए आखिर में हमें ये बताया गया है और ये बहुत एक एहम आखरी पॉइंट है क्योंकि ये तुर्की जीसे मुlक, इरान जीसे मुलकों में ये बड़ा इस्तमाल होता है ये बड़ा कामजाबी से इस्तमाल हो रहा है वो है वाटर हार्विस्टिंग, रेन हार्विस्टिंग, बारसी पाने की जखेरा अंदोजी, यनि कि आप जो बारस का पानी है, उसको आप एक तरह बचाते हैं और उसको फिर इस्तमाल करते हैं मुखलिफ, ये एरान में है और ये हम सिजेस्ट करते हैं, ये दस पॉइंट्स जो दस गाइड डाइन्स हमने बनाई थी, वो मैंने का आप तरह शेयर करूँ, अब पानी के मामले में कौम का इतफाक राय है, इसमें कोई सियास्ट नहीं है, इसमें कोई पॉलिटिक्स नहीं है, उमीद ये है कि हर पॉलिटिकल पार्टी इस एजेंडे को जरूर फॉलो क करें, आपका बहुत शुक्रिया, आमीन, पाकिस्तान, पाइंदाबार, जो जो आपके सुवालात हैं, पानी के बारे में वो पहले पूछ ले, इसमें पॉलिटिकल आपके अबड़का गुत्तान को सठी किया होगा, ये जो इक्रीटिकल पाइंदाब इसमें पाइंदेश्य के समाम के शॉप्सेट जो हमें, वो भारे नाइस्टी लिगेट कशन पाइंदाब में एंदेश्य का पारे आपके शॉप्सेटिकल वारी हैं प्रड़ा जर्याद माई इड़ा संगाव के बाद शुल खाल, वो पूरत और भुदा से या इस पूरी है, जीव का साथमा काट जाए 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 इस इड़ा सब्सक्राइट की को द्राइब नहीं होना चाहिए, इस इड़ा सब्सक्राइब को आपनिका में बात की जो काट काहिए बाता हैं, आपना अंटा बडा की जाए जो कि अपी इक्ज़ा क्व तो बताते हैं लेकिल में अपना भी बता जू आपको मेरे वियू में जो 1960 में ट्रीटी की गई वो चुनके हम लोर रिपेरियन थे चुनके उसके अगर आप तारीख देखें और जो वाकिया देखें तो मेरा कहले है वो जरूरी था आप डिबेट कर सकते हैं कि वो अच्छी थी या बुरी थी लेकिन उसको रिवर्श करना अब बिल्कुल मुम्किन नहीं है उसको चैलिंज करना भी हमारे पाकिस्तान के हक में नहीं है और फाइदे में नहीं है अब हमें अगर हम ये सारी जो मैं चीज़ें आपको बताई थी बातें अगर ये हम दस नकात या इन में से कुछ नकात पूरे कर चुके होते अब तक तो हम इस को बिल्कुल एस ट्रीटी से जतना फाइदा उटाना था उटा चुके होते और हम इस ट्रीटी के बार पार बात भी ना करतें लेकिन चुके हमने ये काम नहीं किये इसलिए आप ये स्वाल पूछ सकते हैं कि वो फाइदा था या नहीं बारहल जो हो गया वो हो गया मेरा खाल है अब हमें आगे की तरफ देखना है और प्रीटी को किसी किसम का रिवर्शल पॉसिबल ही नहीं है ना हमारे लिए ना हिंद प्राफिक्तान के ज़रा रिवर्शल पॉसिबल है नहीं है नहीं हमारी पॉस्च पॉस्चान बात ये है कि अब एक नई ह्कूमत आ रही है और उसके साथ-चाथ हमारी कुछ एक जियो पॉरिटिकल सिच्वेशन भी तबदील हो रही है अब आप देख रहे हैं कि हमारे साथ ये डिजिनल कॉर्पॉरेशन के जरीए चाइना तर्की रश्या और बहुत सारे मुमालिक जो हैं हमारे दोस्त मुमालिक वो अब समझ गए हैं और बात समझ रहे हैं कि पानी एक हमारा वाके ही इशू है अब वर्ल बैंक को ये करना ही पड़ेगा और यही हमारा चैलेंज है जिसा मैंने कहा कि किस तरह हम वर्ल बैंक को ये मजबूर करते हैं कि वो ये जो सालशी अदालत है वो बनाए हमारा राइट है हमारा हक है तानूनी हक है उसके लिए हमें जो भी जिद्व जहत करनी है हम कि दूसी तरफ नहीं चाहेंगे कि ये एक अदालत बने क्योंकि उससे चायद हमारा उनको पता है कि हमारा हम हम हक पे हैं और वो इसको डिले करने की कोशिश करेंगे दूर्स खरमा रहे हैं। कि दूर्स करेख नहीं का पास्क्ते शाजाओं सिस्टम लगाएं। क्योंकि दोकाटन प्रॉलिघत करेंगे चाहुंकि एफ़को और अफ़राव कि दूर्स खराव। जो मेगा डेंज है वो तो वफात के दाराकार में आते हैं, किनाल की जो लाइनिंग है और उसकी जो फरदर आगे पिर जो ट्राइडिटरीज हैं और पिर माइनर्स हैं, उनकी लाइनिंग सुगों का बन्यादी जिद्मिलारी है. लेकि वफात निस इस उस्थे में इसक्त हमा नैशनल वाटर कॉंसर का जिलाज सब भी नई गर्मेंट बनेंगी फौरीटर के होगा, और ये टॉप अफ दी एजंडा है, कि सुगे जो है, वो सफिशन्ट इसन्ट अलोकेशन करेंगे लाइनिंग के लिए, और वफात भी इसमें सुपोर्ट करेंगा, नमबर इसमारी है दूसर जो है इंपॉर्टेंट इसमारी है, वो बात दुरूस है कि 2005 में चाली मेर्टर का निजाम लाया गया, 2017 तक वो चला है, लेकिन उसमें एक तो टेक्नालोजी आपसर लीट हो गई, और कुछ इसके फंसल प्रॉब्लम से जिसके फुर्सूगों का ट्रस्ट नहीं था, तो वो इस वक्त तो जो 2018 है, इसके अंदर तो वो नहीं चल रहा, लेकिन हमने वापनी तोर पे कावश ये किये कि इसी साल हमने 24 कॉइंट हैं जहां पे टैली मेर्टर सिस्टम लगना है, साथ इसमें वाइटल कॉइंट हैं, जिसका हमने प्रॉजेक्ट बना के इसका इसका वो आगया है, दस कम्ती से बिट किया है, और उमीर है हम डेज साल के असे में ये अमल ग्रामत करने में काम जब हो जाएंगे, और जो रुमेनी 17 कॉइंट हैं, वो अगले एक साल के मखले में इंशाला बीस सो बीस तक ये तमाम विचोबिस कॉइंट हैं, ये फुली अंडर टेक्नॉली और सेटलाइट के जरिएफिन भी मॉनिटर होंगे, फुलों का मिस तरस खतम होगा, और ये जो वाटर पोशन मेंट एकॉर्ड हैं, नाइटि नाइटी वन का, उसके फुल अमल ग्रामत होगा, और इंशाला ये मिसाल होगा, जो एक्जैक्ट जो फिगर्ज हैं कर दरिक का मिया लोगोशन में, ल्यूदि, वन कषणी अन्यसमार को मॉनित, करतर्फर होगा, concept के वाटरी मॉनिया हो, खत्रिया में पहले कने। आपके प्रेसटों के पैटरDI इंगारितिया है तो में परनीटी आपने अर्फे दिल्स करें जरुनमीज मेरे इस बिलों सबिलकिर गजsmें चाइब गीडर के पर्णापर करुंघ करें बीप आप मेरेतियाओर डेली इड़यों जी देखें बिल्कुल आपने सही फर्माया कि कुछ क्रॉप्स होती है जो पानी ज़्यादा इस्तमाल करती है जिसना गना हो गया या आपकी राइस हो गया और कुछ है जो कम इस्तमाल करती है ये बड़ी देर से पॉलिसी बनाई हुई है और इस पे मैं आपको बताता हूँ कि सुप्रीम कोर्ट अफ पाकिस्तान और हाई कोर्ट में भी मैंने खुद भी केसिज लड़े हैं जिसमें पाबंदी लगाई गई थी कि शुगर केन जहां जहां उगरी है इस वर्ट इससे ज् चैलेंज किया गया कुछ शुगर मिल ओनर्ज ने और ये चैलेंज जो पहले हाई कोर्ट ने कहा कि नहीं आप ये ना करें जिसना आप फर्मा रहे हैं कि ये पानी की अल्रड़ी हमें प्रॉब्लम है आप अगर ये हाई प्रॉप सैसी ले आएंगे जिए पानी ज़्यादा करें तो और नुकसान होगा और ये पॉलिसी को अफ gjort किया उसको माना और उसको जुडिशल जजिमेंट के तहत माना उस जजिमेंट को चैलेंज किया गया सुप्रीम कोस्ट ऑफ़ पाकस्तान में और सुप्रीम कोर्ट ने भी यही किया उसके बाद फिर फिर एक कोशिश हुई कुछ साल बाद जहां कुछ लोगों ने अपनी शूगर मिल्स को ट्रांसफर करने की कोशिश की और ट्रांसफर करके किशी और जगा तब्दील करना ज़िए वो मुझे नाम मिलों के याद नहीं है मिलो के नाम याद दिये मैं खले जो रहीम याद खान गई थी बिलकुल उन क्या नाम है जो भी था उन मिलो ने बकाइदा उसमें भी चैलेंज हुआ कि आप यह नहीं कर सकते हाई कोट ने पहले फैसला दिया कि आप नहीं कर सकते कि पॉलिसी नहीं है तो इस वक जो पॉलिसी जो सुप्रीम कोट और हाई कोट ने सैंक्शन की हुई है और उसको अप्रूब किया हुआ है वो यही है कि आप क्रॉप्स की जो जो अलरेडी पैटर्न है उसको तबदील नहीं कर सकते आप शुगर के इन ग्रोइंग ज्यादा नहीं कर सकते तो उमीद तो यह है कि यही होना चाहिए बलके आपको जो एक्जिस्टिंग क्रॉप्स हैं उनको लो कंजम्शन जिनकी हो पानी की उस पे तबदील करने की ज़रूँचाद पड़े जी कपैस्टि मैंने बिल्कुल बताया ना कि आप यह वाटल का इस वक्ट डिपार्टमेंट को पहले इन्होंने तबदील तो जरूर कर दिया एक अलग से डिपार्टमेंट बना दिया वाटल का लेकिन अभी तब उसकी जो मैन पावर है और जो एक्सपर्टीज है उसमें होने चाहिए वो उससे मेरा खाल है सीख पॉर्टल भी नहीं है जो आपको ज़रूरत है इसकी एक्सपैंशन की बहुत ज़रूरत है कि आप इसकी कपैस्टि बिल्डिंग करें क्योंकि जिसा मैंने का यह दास आइटम्स जो है यह दास बंदों का काम नहीं है इसके लिए तो पूरी आपको और्गनाइजिशन चाहिए तर आपने अपनी बिल्डिंग पाली चाहिए के हमाले से दस तजाविक दिये हैं वोगे इस तग्रीज दिये है कालाबाँ दैन के काम इस सब्सक्राइब की अजयरें एक चीज़ पर यवादा है कि इस्राण पूरों के तो कि चुछी है कालाबाँ दैन काम नहीं है शर्ण आपने यह दिए दिए कि हम सो किस्टी चार-पाँ जहांगि करने का वाधी से नियाद है और दूसी चीज़ सारी इत्वारा है अगर आपके परक्ती है कि खास्टाव के भारत पाकिस्तान की कुछ स्वरिटिकर परस्टनेलिटी से इंडिस्टिक कर रहा है कि अगरों ने मुश्वस्वस्वर्ट करनी है करना तो इस तरफ आपके आपके जी देखें कंसेंसस बिल्ड करने का तरीके कार तो एक ही है आप किसी को मजबूर नहीं कर सकते आप सिर्फ एजुकेट कर सकते हैं और मेरा ख्याल है कि अब उसके लिए नमबर वन प्लिटिकल विल चाहिए और नमबर दो आपको तालीम चाहिए एजुकेशन चाहिए इस जो जो मेरा ख्याल है कि अब आने वाली ह्कूमत के पास चुंकि हमारे पास बक्त नहीं है अब हमारे पास वो टाइम नहीं रहा कि हम फिर अगले दस साल इस पर गजार लें तो इस मौके पे जहां हरे एको अख़ास हो गया है कि पाकिस्तान को ज़ुरुत है पानी की मेरा है कि नेशनल इंट्रेस्ट जो है वो अब सब के लिए सबसे जरूरी होगा पर्सनल या प्रोविंशल इंट्रेस्ट से भी बालातर होके यह सोचना पड़ेगा यह डिवेलप करना चैलेंज है जो बहुत लोग कुशिश करते रहे हैं पहले लेकिन नहीं हुआ मगर मेरा खाल है कि यह अब वक्त आ गया है कि इस चैलेंज को कबूल किया जाए और इसको आगे लेकि जाए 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 जिए जहां तक इंडिया का तालोग है जी यह जो अगर आप तारीक किताबें पड़ें इसके उपर तो आप यह देखेंगे कि जितनी कॉन्फिंस हुई हैं इसके बाहर पाकिस्तान से एंटी कालाबाग डैम वो पाकिस्तान में प्रो कालाबाग डैम उसे कम बहुत कम हुए है इसी आप अंदाजा लगा लें कि कोई ना कोई कितना पैसा लगा रहा होगा बाहर के मुल्कों में इसको करने का अलागे यह इशू सिर्फ नैशनल इशू है ये इश्यू वो इश्यू है जो के हमारा पाकिस्तान का इश्यू है और हमें इसको सॉल्व करना है तो हम अगर कर लेंगे तो फिर बाहर का कोई मुल्क डिबेट के जरीए या मिस कम्यूनिकेशन के जरीए इसको नुकसान नहीं पहुंचा सेगा ये हमारा अपना इंटरिनल म लेंगे जरीए तक आपका आपका आपकी स्वाल है वो तो मैं असानी से बता सकता हूँ कि जो डेडलाइन है कानून में कि किस वक्त आपने असेम्ली बुलानी है वो है फंदरा अधर्स क्योंकि 21 दिन होते हैं लेकिन हमारा अरादा ये था कि किसी तरह अगर ये क्योंकि सबसे पहला काम है अलेक्शन कमिशन अफ पाकिस्तान का कि सारे अपने जो स्टेप्स हैं वो कंप्लीट करने के बाद उन्होंने एक फाइनल नोटिफकेशन देनी है जिसके अंदर एक्टेड मेंबर्स हैं जो रिजर्व सीट्स के हैं जो इंडिपेंडेंट्स हैं तो सब के लिस्ट गैजिट नोटिफकेशन में आ जाए अगर वो आ जाती है तो उसके बाद हम बुला सकते हैं पारलिमेंट को तो कोशिश तो ये थी मेरी और बलके पूरी काबिना की और प्रैमिनिस्टर साब की भी कि चूँके 14 अगस्ट का एक बड़ा फंक्शन आ रहा है तो बहुत अच्छा हो कि नए प्राइम मिनिस्टर उसको आके तो उस फंक्शन में ऐस प्राइम मिनिस्टर हो और उसी दिन उनकी ओध हो तो उस तरह एक बड़ा अच्छा एक पेगाम जाता है लेकिन अगर वो वो सिर्फ मुम्किन तब है अगर ये इलेक्शन कमिशन आफ प कर का डेप्टी स्पीकर का और प्राइम मिनिस्टर का इलेक्शन नहीं हो सकेगा एक दिन ने उसके लिए भी टाइम चाहिए होता है कमस्गम तीन या चार दिन